युहन्ना का प्रकाशित वाक्य बाईस्वा अध्याए फिर उसने मुझे बिल्लौर कीसी जलक्ती हुई जीवन के जल की एक नदी दिखाई, जो परमेश्वर और मेमने के सिहासन से निकल कर उस नगर की सडक के बीचों बीच बहती थी, और नदी के इस पार और उस पार जीवन का पेड़ था, उसमें बारह प्रकार के फल लगते थे, और वह हर महिने फलता था, और उस पेड़ की पत्तों से जाती-जाती के लोग चंगे होते थे, और फिर श्राप न होगा, और परमेश्वर और मेमने का सिहासन उस नगर में और उसके दास उसकी सेवा करेंगे और उसका मुह देखेंगे और उसका नाम उनके मातों पर लिखा हुआ होगा और फिर रात न होगी और उन्हें दीपक और सूर के उज्याले का प्रियोजन न होगा क्योंकि प्रभु परमेश्वर उन्हें उज्याला देगा और वे युग प्रभु ने जो भविश्दक्ताओं की आत्माओं का परमेश्वर है, अपने स्वरगदूत को इसलिए भेजा कि अपने दासों को वे बातें जिनका शीघ्र पूरा होना अवश्य है, दिखाए. देख, मैं शीघ्र आने वाला हूँ, धन्य है वह जो इस पुस्तक की भविश्दवानी की बातें मामता है, मैं वही यहन्ना हूँ, जो ये बातें सुनता और देखता था, और जब मैंने सुना और देखा, तो जो स्वर्गदूत मुझे ये बातें दिखाता था, मैं उसके प जातों के मानने वालों का संगी दास हूँ, परमेश्वर ही को दन्डवत कर, फिर उसने मुझसे कहा, इस पुस्तक की भविश्दवानी की बातों को बंद मत कर, क्योंकि समय निकट है, जो अन्याई करता है, वह अन्याई ही करता रहे, और जो मलिन है, वह मलिन बना रहे, औ और जो पवित्र है वह पवित्र बना रहे। देख मैं शीघ्र आने वाला हूँ और हरे के काम के अनुसार बदला देने के लिए प्रतिफल मेरे पास है। मैं अलफा और ओमिगा पहिला और पिछला आदी और अंत हूँ। धन्य वे हैं जो अपने वस्त्र धो लेते हैं क्योंकि उन्हें जीवन के पेड़ के पास आने का अधिकार मिलेगा और वे फाटकों से होकर नगर में प्रवेश करेंगे। पर कुत्ते और टोने और विविचारी और हत्यारे और मूर्ति पूजक और हर एक जूट का चाहने वाला और गढ़ने वाला बाहर रहेगा। मुझ ईश्यू ने अपने स्वर्गदूत को इसलिए भेजा कि तुम्हारे आगे कलीसियाओं के विशे में इन बातों की गवाही दे। कि यदि कोई मनुष इन बातों में कुछ बढ़ाए तो परमेश्वर उन विपत्तियों को जो इस पुस्तक में लिखी हैं उस पर बढ़ाएगा। हे प्रभुईश्यू आ प्रभुईश्यू का अनुग्र है पवित्र लोगों के साथ रहे। आमीन